Astrology कोई न्यू कॉन्सेप्ट नहीं है, काफ़ी टाइम से है। सो, अभी मॉडर्न एरा में कोई एडवांसमेंट हुआ है इसमें?
देखिए, astrology वेद के समय की है, है ना। अगर मैं कहूँ तो लिखा हुआ है कि वेदों की चक्षु ही astrology है। ज्योतिष को वेद की चक्षु यानी कि नेत्र माना गया है, है ना। तो ज्योतिष जहाँ पर ज्योति है, जहाँ पर हमें प्रकाश दिखता है, वो, वो ईश्वर ज्योतिष है, है ना। तो ज्योतिष आज का विज्ञान नहीं है, बहुत प्राचीन विज्ञान है। अगर मैं बात करूं आज के तथ्यों की तो आज तो ज्योतिष का टेन परसेंट भी नहीं है। अगर हम पुराने समय में जाएं तो पुराने समय में बहुत सारी चीज़ें होती थी, मौसम से लेकर हर कुछ का राज ज्योतिष होते थे। आप देख लो कि कहीं भी ऐसा पुराना आप पढ़ेंगे वहाँ पर आपको एक राज ज्योतिष का पद होता था, है ना, जो राजा को बताता था कि आपने कब लड़ाई करनी है, आपने कब फसल लगवाना है, आपने क्या काम कब करना है, है ना। तो इस तरीके से बहुत पुरानी चीज़ है ज्योतिष, कोई नई कोई नई विद्या नहीं है। आज जहाँ तक है तो आज अब इसमें क्योंकि हमारे पास बहुत सारे संसाधन नहीं बचे हैं, है ना। आ, कुछ जो थे वो वेस्टर्न कंट्रीज चले गए, यहाँ पर आ, उनके जो लोग हैं वो विश्वास नहीं करते, अंधविश्वास मानते हैं, पढ़ाई नहीं चल रही। आप देखो कोई भी यूनिवर्सिटी में अभी तक astrology का सब्जेक्ट नहीं स्टार्ट हुआ है, जबकि इसकी मांग हम कितने सालों से कर रहे हैं कि जब हम बड़ी-बड़ी चीज़ों को, मुहूर्त को मानते हैं, हम हर चीज़ को मानते हैं astrology के हिसाब से, हर घर पे काम होता है और हम सनातनी हैं, तो हमें, मैं तो गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप इस पे भी ध्यान दें कि astrology एज अ सब्जेक्ट आपको यूनिवर्सिटीज़ में लाना चाहिए, ताकि हमें प्राउड फील हो कि हमारा इतना पुराना विज्ञान जो है, इतना पुराना शास्त्र है, उसकी पढ़ाई हो और ये लुप्त ना हो जाए। तो ये सबसे बड़ी चीज़ है कि आज जो लोग astrology में आना चाहते हैं उन्हें बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत संसाधन के बिना उन्हें रिसर्च करके उन चीज़ों को फिर से इकट्ठा करना पड़ेगा। देखिए, एडवांसमेंट की मैं बात करूँ तो बहुत अच्छे-अच्छे लोग हैं जो इस पे काम कर रहे हैं और बहुत सारे बुक्स लिखे जा रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं और इसके साथ इसमें जो लॉजिक अभी नहीं है, जैसे अगर मैं बात करूँ तो आ, मुझ मेरी अभी डी आर डी ओ के जो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने ब्रह्मोस बनाया था, उनके साथ मेरी बात हुई थी इस मैटर पे। उन्होंने कहा astrology हम सब मानते हैं, लेकिन ये ब्लैक साइंस है, क्योंकि आ, उसके पीछे जो आ, एक पर्दा है उसे हटाने की ज़रूरत है। तो उस पर काम कौन करेगा? उस पर हम ही लोग तो काम करेंगे ना जो astrology कर रहे हैं, क्योंकि इस विज्ञान की ताकत हमें पता है, है ना। तो मैं सभी एस्ट्रोलॉजर से ये विनती करना चाहूँगी कि आप इस पे काम करें, कुछ नहीं तो कुछ रिसर्च करें, कुछ अच्छे शिष्य को ज़रूर बनाएं, ताकि ये जो हमारा इतना मेहनत है ये बेकार ना जाए और ये चलता रहे। और सरकार से भी निवेदन है कि भाई आप astrology को लाएं एज अ सब्जेक्ट, ताकि अच्छे-अच्छे लोग इसमें आ सकें और इसकी महत्व बनी रहे।
Astrology और अंधविश्वास में ना बहुत थिन लाइन है।
बिल्कुल।
So what's your thought on this?
ठीक है, astrology क्या है, ये ग्रहों के हिसाब से हमारे प्रिडिक्शंस है और गाइडेंस है। लेकिन अगर जब हम इसे बहुत उटपटांग चीज़ों में ले आते हैं, इस तरह से मैं कहूँगी कि करना है हमें कुछ कि हाँ शनि की रेमेडीज़ करनी है, तो आप प्रॉपर समझो कि वो रेमेडी है क्या और क्यों बताई जा रही है, उसके पीछे का साइंस क्या है। इसके अलावा अगर आप आँख बंद करके कोई भी रेमेडी करने लगते हो कि ये जाके वो कर दो वो कर दो, बहुत सारी चीज़ें हैं देखो जिनका कोई कहीं भी लिखित प्रमाण नहीं है, बिना प्रमाण के आप कोई रेमेडीज़ करा रहे हैं और आप भी उसे मान के आँख बंद करके चल रहे हैं, तो आपको समझना चाहिए कि यहाँ से अंधविश्वास स्टार्ट हो जाता है। क्योंकि जब आप इस तरह की चीज़ों में चले जाते हैं तो एक के बजाय दस ऐसे ऐसे गलत चीज़ों में पड़ जाते हैं। तो हर कुछ का एक तथ्य है और साक्ष्य है। जो अगर आप astrology में जाएंगे तो बहुत सारे ऐसे बुक्स हैं, रावण संहिता हो गए या फिर हमारे वेदों में बहुत सारे ऋचाएं हैं, श्लोक हैं जिसमें रेमेडीज छुपी हैं और उनके आधार पे हम कोई रेमेडीज बताते हैं क्योंकि उनके पीछे विज्ञान है। अगर वेदों में जाएं तो एक एक जो श्लोक है उसके पीछे एक मंत्र है और उसके पीछे उसकी ऊर्जा है, जिससे कैंसर जैसे बीमारियां भी ठीक हो जाते हैं, है ना। तो उसके पीछे साइंस है। कोई भी ऐसा नहीं है कि हम बिना तथ्य के आधार पे, बिना प्रमाण के आधार पे कोई भी रेमेडी या कोई भी श्लोक या कोई भी मंत्र और उसका जाप करवाएं, बिल्कुल नहीं होता। लेकिन अगर आप खुद में ही ऐसे सोच लो कि कुछ भी कर रहे हैं तो आपको भी जागरूक होना पड़ेगा। पहले तो आपको ये देखना चाहिए कि हाँ एस्ट्रोलॉजर मुझे सही बता रहा है या गलत बता रहा है और उसका प्रमाण क्या है। वो भी थोड़ा सा आजकल तो गूगल हर जगह पर है, तो आप देख सकते हैं। और आप आपको खुद भी अवेयर होना पड़ता है। जैसे आप जाते हैं ना कभी स्कूल में या बच्चों के प्रति अवेयर होते हैं कि हाँ ठीक पढ़ाई है कि नहीं, तो वैसे ही अवेयर होना चाहिए। मैं तो यही लोगों को कहूँगी कि आंख बंद करके सभी जगह ना जाएं और उनकी एक्सपीरियंस को देखें, उनकी इमेज को देखें, वहाँ पहचानें, फिर आप जाएं।